पलपर में चोरी हो गया चार लाक रुपे से भरा बैग सीसी टीवी में बच्चा चोरी कर ले जाता दिखा बाहर गैंग का दूसरा आदमी खड़ा था शादियों का सीजन शुरू होते ही बिन बुलाई महमानों ने रंग में भंग डालना शुरू कर दिया है हरमारा इस्ते टेक मैरिज गार्डन का सीसी टीवी पूटेज सामने आया है इसमें एक बच्चा रहकी करता हुआ दिख रहा है और फिर मौका पाते ही चार लाक रुपे से भरा हुआ बैग लेकर पार हो गया गैंग का एक साथी बाहर इंतजार करता भी दिख रहा है दूले के पिता के पास था बैग पुलिस ने बताया कि 15 अप्रेल मुल्लीपुरा निवासी हुकुम चंद के बेटे की लगन टीके की रसम सीतावली फाटक के पास इस्तित रंग बहल मैरिज गार्डन में चल रही थी परिवादी के पास 4 लाख रुपे से भरा एक बैग मौजूद था जिसमें सोने के जेवराद में रखे हुए थे परिवादी ने बैग अपने हाथ में ही पकड रखा था और तभी इस दोरान एक बच्चा परिवादी के पास में आकर बैट गया परिवादी के एक रिष्टेदार की तब्यात खराब होने पर जब परिवादी उससे बातचीत करने लगा तो बैग को जैसे ही उसने नीचे रखा वैसे ही बच्चे ने बैग को चुरा लिया और दोरते हुए मैरिज गारण से बाहर निकल आया CCTV देखा तो खुला चोरी का राज वारदात का जो CCTV फुटेज सामने आया है उसमें बच्चे के साथ गयाएं का दूसरा सदस्य भी नज़र आ रहा है फुटेज में गैंग के सदस्य के साथ बच्चा मैरिज गार्डन में बने कमरों में तांग ज्वा करता हुआ भी नजर आया इसके बाद गैंग का सदस्य गार्डन में बाहर ही रुख जाता है और बच्चे को मैरिज गार्डन के अंदर बने बैंक्वेट हॉल में भेज देता है जहाँ पर लगन ठीके की रसम चल रही होती है इसके बाद बच्चा मौका मिलते ही बैक चुरा कर भागते हुए मैरिज गारण में बने बैंक्वेट हॉल से बाहर निकल जाता है और सीधा मैरिज गारण से बाहर चला जाता है बच्चे के पीछे गैंगा दूसरा सदस्ते भी भागते हुए मैरिज गार्डन से बाहर निकलता है मैरिज गार्डन के बाहर लगे CCTV कैमरे में भी गैंग के सदस्य सडक पर भागते हुए नजर आ रहे हैं परिवादी को पुलिस मेरी पोर्ड दर्श कराने के लिए थाने के कई चकर काटने पड़े और अधिकारियों को प्रकरण से अबगत करवाए जाने के बाद में हर मारा थाने में FIR दर्श की गई झाल